हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम रिव्यू करने वाले हैं popular vehicle and services IPO का। आप सभी को पता है आईपीओ बैक टू बैक आए जा रहे हैं और ये आईपीओ भी अगले हफ्ते ओपन होगा, यानी कि ट्वेल्थ ऑफ मार्च को। तो गाइस ट्वेल्थ ऑफ मार्च को ओपन होने वाले इस आईपीओ के बारे में हम जानेंगे हर एक इंपॉर्टेंट डिटेल्स, इसका बिजनेस कैसा है, फ्यूचर में ग्रोथ कैसी हो सकती है, करंट में बिजनेस के हिसाब से, फाइनेंशियल्स के हिसाब से, इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स के हिसाब से और पीयर कंपैरिजन प्राइस वन के हिसाब से क्या ये हमें लिस्टिंग गेन दे सकता है या नहीं दे सकता, सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। बस आपको वीडियो में अंत तक बने रहना है ताकि आपको सारी जानकारी सही तरीके से समझ में आ सके। और गाइस अगर जब चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ऐसी बेहतर अपडेट्स आपको हमेशा हमारी तरफ से मिलती रहेगी। गाइस इसकी डिटेल्स स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि Tata Sons IPO के रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं, इससे जिन शेयर्स को फायदा होगा या नुकसान, वो सब के ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना दिया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके देखना, ठीक है। तो वापस आते हैं और बात करते हैं हम popular vehicle and services IPO के बारे में। आईपीओ ट्वेल्थ को ओपन होगा, मैंने अभी आपको बताया, फोर्टीन को क्लोज होने वाला है। अलॉटमेंट डेट इसकी फिफ्टीन को, लिस्टिंग नाइनटीन ऑफ मार्च को रहने वाली है। स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे नहीं आया आईपीओ, दो की फेस वैल्यू पे है, टू नाइंटी फाइव प्राइस वन रखा गया है। तो यहाँ पे दो सौ पंचानवे प्राइस वन अगर जो सस्ता लग रहा हो तो बता दूं कि दो की फेस वैल्यू पे है, तो सस्ता है या नहीं है ये हम लास्ट में देखेंगे, ठीक है। इशू का जो साइज है वो छह सौ एक पॉइंट पांच पांच करोड़ का है, जिसमें फ्रेश इशू रखा गया दो सौ पचास करोड़ और तीन सौ इक्यावन करोड़ का ओएफएस रखा गया है। लॉट साइज की बात करें तो एक लॉट में पचास शेयर मिलने वाले हैं रिटेलर्स कैटेगरी में, स्मॉल एचएनआई में सात सौ और बिग एचएनआई में चौंतीस सौ शेयर मिलेंगे। लिंक इन टाइम रजिस्ट्रार और पैंतीस परसेंट कोटा रिटेलर्स को रखा गया है, जिसमें एक लाख बयालीस हजार पांच सौ चार एप्लीकेशन लगभग रिजर्व रखे गए हैं। चौदह सौ चौवन स्मॉल एचएनआई और उनतीस सौ आठ बिग एचएनआई के लिए रिजर्व रखे गए हैं। बाकी बचा हुआ कोटा क्यूआईबीएस के लिए। सो गाइस अब इसके बिजनेस की बात कर लेते हैं। ये इनकॉर्पोरेट हुई थी उन्नीस सौ तिरासी में, popular vehicle and services limited engaged है ऑटोमोबाइल डीलरशिप में। जैसे आप कहीं पे कार लेने जाते हो, टू व्हीलर भी लेने जाते हो या कमर्शियल व्हीकल लेने जाते हो, तो किसी डीलर के थ्रू लेने जाते हो, डायरेक्ट कंपनी से तो डील करते नहीं हो। तो ये वो डीलर का काम करती है जो ये कंपनी से खुद परचेस करती है और डिलीवर करती है कस्टमर्स को। तीन वर्टिकल्स हैं इनके, तीन सेगमेंट्स हैं इनके, जिसमें ये लग्जरी व्हीकल्स के साथ साथ जो पैसेंजर व्हीकल होती हैं उनकी डीलरशिप भी देखती है, कमर्शियल व्हीकल्स का भी और electric two wheelers and three wheelers का भी बिजनेस करती है। इसके जो सबसे ज्यादा प्रोडक्ट सेल होते हैं वो मारुति के सेल होते हैं। उसके बाद फिर दूसरी कंपनियों से भी लाइक टाटा हो गया, इनसे भी टाई अप है। उसके साथ ही इलेक्ट्रिक टू व्हीकल में आपको एथर देखने को मिल जाएगा इनके शोरूम्स पर, ठीक है। कंपनी अभी चार स्टेट्स में 59 showrooms, 126 outlets, 31 pre owned vehicle showroom and 134 authorised service centre, 40 retail outlet, 24 warehouses across 40 districts in Kerala 8 district in Karnataka and 12 district of Tamil Nadu and 7 district of Maharashtra में सर्व करती हैं। ठीक है, आपको बता दूं कि डीलरशिप के अलावा ये उनके सर्विसेज का भी सारा काम करती है। जैसे आपने कार लिया, सर्विस करवाने जाते हो कहीं पे, तो वो सर्विस जहां होती है वो भी ये काम करती हैं और ये 4 लोकेशन पे अवेलेबल है। सारा कुछ मैंने आपको बता ही दिया। इतनी कार की डिमांड बढ़ेगी, two wheelers, electric two wheelers की, थ्री व्हीलर्स की डिमांड बढ़ेगी, उतना ही ज़्यादा इस कंपनी को ग्रोथ मिलने वाला है अगर जो ये बिजनेस आगे सही तरीके से करती है तो। तो कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है, हम इसको लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल भी मान के चल सकते हैं। तो अब इसका फाइनेंशियल देख लेते हैं। कंपनी का बिजनेस तो बढ़िया है, क्या कंपनी फाइनेंशियली अर्न कर रही है या नहीं? तो हमारे पास डेटा है 21, 22, 23 का और फिर सितंबर तक का डेटा है। एसेट की बात करें तो हमें एसेट में ग्रोथ देखने को मिल रही है साल दर साल और फिर 30 सितंबर तक 1941 करोड़ का। रेवेन्यू की बात करें तो 2919, फिर 3484, फिर 4892 और फिर 2848 देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू में भी हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। पैट की बात करें तो 32.46 से 33.67, फिर यहाँ पे लगभग डबल होता दिखा है 33.67 से 64.07 करोड़ का। फिर अभी सिर्फ सितंबर तक में 40 करोड़ का प्रॉफिट बनाया, तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रही है। नेटवर्थ तीन सौ चौरासी करोड़ का है, रिजर्व सरप्लस 371 करोड़ का है और बोरोइंग है 764 करोड़ का। तो ये जो मार्केट से पैसा उठा रहा है इसमें से कुछ पैसा ये बोरोइंग चुकाने में यूज करने वाले हैं, ठीक है, तो बोरोइंग कम हो जाने वाली है और कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए, तो मैक्सिमम पैसा बोरोइंग के चुकाने वाले हैं, तो यहाँ पे बोरोइंग कुछ ना कुछ कम हो जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं होगी क्योंकि जो पैसा उठा रहे हैं मार्केट से ये, मतलब इस आईपीओ से, वो मात्र 250 करोड़ उठा ही रहे हैं, ठीक है। तो इस बात का ध्यान आपको देना है कि 250 करोड़ में कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए रखना है और कुछ यहाँ पे पे करने वाले हैं। तो मान लो 250 पूरा ही कर दे तो उसके बाद भी अच्छा खासा रह जाने वाला बोरोइंग इनके ऊपर। तो फाइनेंशियली कंपनी स्ट्रांग है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रही है, लेकिन यहाँ पे बोरोइंग का एक इशू रह जाने वाला है, बिजनेस भी ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है, इसके इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स और फाइनली डिसीजन पे पहुंचेंगे कि क्या करना है। लेकिन उसके पहले बता दूंगा इसकी अगर जो आपको भी फाइनेंशियल स्टेबल करने हैं, बेहतर करने हैं, तो आपको ये Telegram चैनल पे जरूर ज्वाइन करना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर 1 पे इसका लिंक मिल जाने वाला है, देख लो। यहाँ पे आपको प्रॉपर सपोर्ट के साथ साथ टाटा केमिकल का मार्केट में मल्टी ईयर ब्रेकआउट बहुत सारे लोगों ने क्या क्या बोला, लेकिन यहाँ पे लोअर लेवल से 1000 के लेवल से बढ़िया गेन देखने को मिला और बढ़िया 60 पॉइंट का गेन लास्ट वीक का है। प्रॉपर सपोर्ट के साथ साथ 540 पॉइंट का देख लो, 75 पॉइंट पैंसठ पॉइंट का, उसके पहले दोनों इंट्राडे के लेवल 220 पॉइंट का। तो रेगुलरली आपको Nifty, bank Nifty, stock option, intraday, इस तरीके से स्विंग लेवल, प्रॉपर गाइडेंस, इस तरीके से ऑडियो का और बहुत कुछ देखने को मिल जाता है जैकपॉट गेन वाले लेवल भी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है इसका, नंबर 1 पे ज्वाइन कर लेना, नंबर 2 पे न्यूज चैनल, Telegram का ही चैनल है जहां पे सारी इंपॉर्टेंट न्यूज आती है आईपीओ की और मार्केट की, और 3 नंबर पे Instagram को मिस मत करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करते हैं इसके इंडिकेटर के बारे में। तो जो आरओई है वो 10.42 का है, ठीक ठाक सा है। आरओसी 8.83 का है, ओके ओके कह सकते हैं, 10 के ऊपर होता तो थोड़ा बढ़िया मान सकते थे। डेट टू रेशियो बहुत ही आई है 1.99, अगर जो 250 पे भी कर देने वाले हैं तब भी 1 के ऊपर ही रहने वाला है। तो ये एक प्रॉब्लम रहने वाली है, लॉन्ग टर्म में भी दिक्कत देगा और लिस्टिंग गेन में भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट डालेगा।
और एन डब्ल्यू सेम वही है जो आर ओ ई है, और जो पैट मार्जिन है वो बहुत ही कम है एक पॉइंट चार एक। अगर जो मुझे लगता है तीन चार के आसपास हो तो थोड़ा बेहतर माना जाता, नहीं तो फिर दिक्कत ही है। और जो साइज है कंपनी का आईपीओ आने के पहले वो इक्कीस सौ करोड़ का देखने को मिल रहा है। ईपीएस हमें दस पॉइंट दो दो देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से पी जो है वो अट्ठाईस पॉइंट आठ आठ निकलता दिखेगा। अगर जो पीयर कंपैरिजन करने जाए तो लैंडमार्क कार से कंपैरिजन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे लैंडमार्क कार इससे महंगा देने को मिल रहा है चौंतीस पॉइंट आठ चार का, और इसका पी लगभग उनतीस के नीचे ही है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो प्राइस वन रखा गया है वो एक्चुअल में है तो महंगा, बट पीयर कंपैरिजन में सस्ता देखने में लग रहा है। तो भाई दो की फेस वैल्यू पे अगर जो टू नाइन्टी फाइव का प्राइस वन रखा गया है तो स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे एक्चुअल जो प्राइस है इसका वो चौदह सौ पचहत्तर बनता है, तो महंगा है ना, और थोड़ी बहुत लिस्टिंग मिल जाएगी तो फिर लैंडमार्क कार से भी महंगा हो जाने वाला है। तो फिलहाल प्राइस वन का थोड़ा सा महंगा होना, लिस्टिंग के लिए ज़्यादा स्पेस ना छोड़ना, और जो डेप्थ है वो बहुत ज़्यादा होना, ऊपर से मार्केट जो करंट कंडीशन है, इस कंडीशन की वजह से, जैसे कि हर एक वीडियो में बता रहा हूँ कि अभी मिड कैप स्मॉल कैप में बुकिंग की वजह से या, आ, इलेक्शन फेयर की वजह से आईपीओ पिटते दिख रहे हैं, तो उन सब रीजन को देखते हुए मुझे लगता है कि इस आईपीओ का हमें लास्ट डे तक वेट करना चाहिए। जल्दीबाजी करेंगे तो फिर नुकसान के चांसेस काफ़ी हाई रहने वाले हैं। अगर जो लास्ट डे अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन डेटा और एक बार एंकर लिस्ट आ जाए अच्छे खासे होता है तो सेफ्टी पॉइंट में जाएंगे, अदरवाइज छोटी मोटी लिस्टिंग के लिए विथ रिस्क इस आईपीओ में जाया जा सकता है। फिलहाल मैं इस आईपीओ को डे थ्री के लिए खुद के लिए होल्ड रखने वाला हूं, लास्ट डे ही अप्लाई करने का प्लान करूंगा, वो भी सेफ्टी देखने बाद। करंट में जो GMP है गाइस वो भी यही कह रहा है, करीब पच्चीस से तीस रुपए के आसपास डिमांड निकलती दिख रही है, और कहीं कहीं बत्तीस तैंतीस की भी डिमांड है। तो देखा जाए डिमांड थोड़ी बढ़ी तो है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, तो इसके हिसाब से दस ग्यारह परसेंट अगेन होता है अप्रॉक्सीमेटली। ठीक है, तो यहाँ पे गाइस आपका क्या है डिसीजन, कमेंट करके बताना जरूर, क्या आप इस आईपीओ में अप्लाई करने वाले हो या फिर avoid करने वाले हो, कमेंट करके जरूर बताना। साथ में वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर दिखाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, करते रहेंगे। Thank you watching guys, please stay healthy and bye bye for now.